नमस्कार मैं जोसी मुहंजी नशत्रवानी चैनल से मा ताड़ा को परणाम करते हुए अपने गुरू को परणाम करते हुए आप सबों का बहुत बहुत नमन आज के रासिफल में दिनांग चार्च हो दोहजारेकीस दिन सुक्रवार जेस्ट मास क्रिस्न पक्ष दस्मीत थी उत्रा भातपद नशत्र आठ बच के 47 मिनट रात्रे तक उपरांथ रेपती नशत्र पूरे दिन चंडरमा मीन रासी में ही रहेंगे तो आईए आज का रासी फ़ल सुरू करें सबसे पहले मेस रासी चंडरमा आपके बार्मे में बैठे हुए है शनी के निशत्र में और शनी दसंभाव में आपके बैठे हुए है आज का दिन कार्च छित्रों के लिए आपके कार्च के लिए बहुत अच्छा दिन नहीं कुछ न कुछ प्रोब्लम्स होते रहेंगे कुछ न नुक्षान होता रहेगा प्रतु भाग भाव बहुत प्रबल है आपका मीन रासी में चंद्रमा है और चंद्रमा पूरे दिन मीन रासी में ही रहेंगे मीन राशी का स्वामी विरस्पती आपके गार में भाव में बैटे हुए हैं तो आए कहीं न कहीं से तो आपको हो ही जाएगा प्रन्तु कर्म के छेत्र में आपको काफी साफधानी बरतने की जुरूरत है सूर्ज आपके भागभाव को बरा रहे हैं लगजरी समान खरिदने पर आपका ध्यान जा सकता है मंगल आपके चतुर रस्थान में बैटे हुए हैं सनी की द्रिष्टी में तो पूरे दिन अगर आप सईयम रखें तो आज का दिन ज्यादा अच्छा होगा बानी में आपकी काफी कटूता रहेगी लोगों पर ब्यंक भी आप कर सकते हैं पैत्रिक संपत्ति का जो आपका कोट केस बगर चल रहा है आज के दिन कोई भी कारवाई करने की जुरूरत नहीं है जैसा है उसा रहने दिजे आज के दिन पूर्ण सईयम रखें आप आज के दिन आपको अश्चुब हो ब्रिशव रासी चंद्रमा आपके मीन रासीगत इकार में बहुं में बैठे हुए हैं शनी के नचत्र में आज आपका भाग्य और आये दोनों एक दूसरे से संबंद बनाई हुए है आए होगा भाग साथ देगा भाग के बदोलत आये होंगे संतान पक से अच्छे ख़बर सुनने को मिल सकते हैं प्राकर्म आपका बढ़ा हुआ रहेगा काफी लोग आपको सम्मान की दिर्ष्टी से देखेंगे गौर्डमेंट पे जो काम करते हैं उनका प्रमोशन होगा सरकारी नोकरी करते हैं उनको काफी मान सम्मान मिलेगा आपको काफी लोग इज़द देंगे आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा है माता से लाव होने की शमभावना है आपको दांपत जीवन में थोड़े तनाव रहेंगे उसको आप सहीम से निप्टे पार्टनर से थोड़ा अनबन हो सकता है आज के दिन तो आज के दिन आप पूर्ण ध्यान दें कि किसी से अनबन न हो क्योंकि आज के दिन आपका बराही शांदार है पैसे की जो प्रोब्लम आपको रही थी वो खत्म होंगे भाग पूर्ण साथ देगा आपको पैसे के लिए हाई बड़ा ही सांदार होगा, भाग बहुत ही सांदार होगा आज के दिन आप सूर्ज को जल चराएं और शुक्र का मंत्रज आप करें ओम दराम दरिम दराम सह शुक्राय नमा दिन आपका शुखो मीधवन रासी चंद्रवा आपके दस्मे स्थानें बेटे हुए है शनी की नचत्र में थोड़ा अपने कर्मशेत्र पर ध्यान दें कर्मशेत्र से आपको नुक्षान होने की समभाव मैं प्रवल है खास करके आपके मित्र आपका साथ नहीं देंगे आपके सगे संबंधी आपको डिच कर सकते हैं तो आज के दिन किसी भी बिस्वास करने की जुरुरत नहीं है जो ब्यक्ति नौकरी पेशा है, सरकारी नौकरी करते हैं उनके स्थान में परिवर्तन हो सकता है, उनका ट्रांस्पर पॉस्टिंग हो सकता है सत्रू पर तो आप विजय पाहीं लेंगे प्रन्तु सत्रू से साबधान रहें आपके बहुत सारे गुप्ठ सत्रू हैं जो आपसे जलते हैं क्योंकि आप बहुत ही बुद्धिमान हैं तो बुद्धि भी आज सही काम नहीं करेगा आपका संतान पक्ष आपके अच्छे रहेंगे परन्तु आज के दिन पूर्ण सहियम रखने की जुरूरत है आपको बानी में जो कठोड़ता है उसको थोरी दूर करे और पानी को थोरी मधूर कर ले दिन आपका काफी अच्छा होगा आज के दिन आप मूंग साबूत मूंग किसी भी लाल गाय को खिलाव है तो आएक के स्रुज जो है जो थोरा बूत रुक रहे हैं वो ठीक हो जाएंगे तो साबूत मूंग लाल गाय को अवस्णी आज खिलाव है दिन आपका शुभू करकडासी चंद्रमा आपके भाग भाव में बैठके भाग को काफी प्रवल कर रहे हैं जीवन साथी से भी आपको लाब मिलेगा प्राकर्म आपका बरहा हुआ रहेगा मगर गुस्टा गुस्टा को आस्त्यागे हैं क्योंकि गुस्टा आपके काम को बिगार सकता है आए के स्रोथ बहुत ही अच्छे हैं आपके लेकिन गुस्टा आपके आए के स्रोथ को डिस्टर्ब कर सकता है तो आज के दिन गुस्टे पर कंट्रोल रखें मीन रासी का चंद्रमा भाग भाव में बढ़कर आपके भाग और प्राकर्म सबको बढ़ा रहा है यात्रा कभी योग बना रहा है तो यात्रा न करने की सला दी जाती है संतानपक से थोड़ी प्रोब्लम हो सकते हैं मगर सेयर सटा लोट्री से काफी लाब होगा तो आज के दिन के बढ़ गुस्टा को कंट्रोल लखे और खुल कर जीने की कुशिस करे दिन काफी सांधार है आज के दिन आप सबा किलो दूद गाय का दूद किसी भी कन्या को या किसी भी महिला को दान करें बहुत लाब होगा दिन आपका शुबो सिंग रासी शंद्रमा आपके अस्टम में बैठे हुए है और सनी के नचत्र में बैठे हुए है सनी आपके छटे भाव में है तो जो बेक्ती कर्ज से परिशान है उन्हें थोरी राहत मिलेगी आज अगर बैंक का दबाव आपर बना हुआ रहेगा अगर बैंक से अपने कर्ज लिया है मांसी का सांती भी रहेगी आपको तो मांसी का सांती से बचने के लिए आप सहियम रखें खर्ज का कोई ओर छोड़ नहीं होगा खर्ज की अधिक्ता बहुत ज़्यादा होगी खर्ज पर कंट्रोल करें आज के दिन कर्म के छेदर तो हैं सांदार लेकिन अपने उच्चा धिकाडियों से साबधान रहें अगर कोई भी काम आपके उच्चा धिकाड़ी आपको देते हैं तो पूर्म रूप से बिना सूचे समझें उनकी आदेश का पालन करें उनकी हर बात को आज मान ले परना थोड़ी तकलिफ हो सकती है जीवन साथी से भी कोई सहयोग मिलने वाला नहीं है आपको जीवन साथी से भी आप प्रशान रहेंगे आज के दिन कुल मिलाकर आज का दिन आपको सहयम रखने का है पूर्म सहयम रखने का है आप सहयम आज रखें कल से बहुत ही अच्छा होगा तो आज के दिन सही हम रखें तथा सिवलिंग पर सवा किलो दूद्चर है शिव जी के मंतर के जाब से हरिम शिवाए नमा हरिम हरिम शिवाए नमा हरिम इस मंतर का जाब करते हुए शिवलिंग पर सवा किलो दूद चराए और किसी भी कन्या को सवा किलो दूद दान करें काफी लाब होगा दिन आपका शुभो कन्यारासी चंद्रमा आपके सब्तम अस्थान में बेठे हुए हैं दिन काफी अच्छा होने वाला है मन में काफी उस्सा रहेगा काफी उस्सा से आप काम करेंगे संतान के लिए भी बहुत अच्छा समय है संतान के स्वास्त काफी अच्छे रहेंगे माता पिता के स्वास्त काफी अच्छे रहेंगे आए के साथन बड़ा ही प्रवल है अगर खर्च भी आपका बना हुआ है पूर्ण जो युवा युप्ति आज प्रेम बिवा करना चाहते हैं उनकी मनोकामना पूरी हो सकती है आज उनके प्रेम बिवा करने का पूर्ण समय है लेकिन माता पिता के मर्जित से ही ब्या करें शादी करें ज्यादा उत्तम होगा आज के दिन आप बुद्ध के मंत्रों को जाब करें जो बेक्ति लब मेरीज करना चाथे हैं जो इवाई उक्ति वो शुक्र के मंत्रों का जाब करें ओम द्राम द्रिम द्राम शह सुक्राय नमा दिन आपका शुभू तुलारा सीव चंद्रमा आपके छटे में बैटे हुए हैं और शनी के नचद्र में हैं माता के स्वास पर पूरा ध्यान दें पिता के स्वास पर ही पूरा ध्यान दें आज माता के पिता के स्वास्त के कारण आपको काफी परशान हो सकती है, विरस्पति तो आपके आए भाव को देख रहे हैं, तो आए आए आपका ठीक ही होगा, कोई प्रोब्लम्स नहीं है, लगन को भी देख रहे हैं, तो आपके स्वास्त में भी सर्दी खांसी हो सकती है, जो वेक्ति जमीन का काम करते हैं, जमीन खरिदना चाते हैं, बेचना चाते हैं, नया फ्लेत लेना चाते हैं, उनके के युझी दिन शांधार है, शुक्र जो है उनका भाग-मावा बैठ के भाग को काफी working, जो वेक्ति इंटरनेट बगर से काम करना चाहते हैं उनके के लिए दिन बड़ा सांधार है संचार के माध्यम से उनको काफी लाब होगा कुल मिलाकर आज दिन आपका सांधार है परन्तु आज ध्यान रखें अपने माता और पिता के स्वास्त पर आज के दिन आप सवा किलो दही और सवा किलो चीनी किसी भी ब्रिद्ध पुजारी ब्राम्मन या किसी भी व्यक्ति को दान करें दिन अच्छा होगा दिन आपका शुभो ब्रिष्चिक रासी चंद्रमा पंचम में बैठे हुए हैं शनी के निचत्र में सनी भी आपके तिसरे स्थान में बैठे हुए दिन आपका बहुत ही अच्छा है चंद्रमा आए भाव को देख रहे हैं तो आए तो होता ही रहेगा शनी के निचत्र में चंद्रमा तीर्तिय स्थान में बैठे हुए हैं संचार माध्यम से आपको काफी लाब मिलेगा दूर दूर से बेकते दूर दूर से लोग आपको सं पर कर सकते हैं आपसे जो व्यक्ति विदेश से आना चाहते हैं विदेश से समाचार पाना चाहते हैं विदेश में काम करना चाहते हैं विदेश में पढ़ना चाहते हैं उनके के लिए आज का दिन बढ़ा ही सांदार है विदेश से वो काफी लाब उठा सकते हैं मन तो पार्टनर्शिप का दंदा करते हैं, काम करते हैं, वो साफधान रहा है, अपने पार्टनर से साफधान रहा है, आपके बुद्धी तो काम करेगी, लेकिन पार्टनर आपके काफी उग्र रहेंगे, जिसके कारण आपको प्रशानी हो सकती है, तो पार्टनर्शिप में ध्या पर दियान रखें, दिन आपका रही अच्छा होगा, लेकिन आप सबसे पहले गनीज जी का 108 नाम का जाब जरूर करें, आज सुवव उठके नहादवा के, या दुर्गा जी का 108 नाम जाब करें, दिन आपका काफी अच्छा होगा, काफी लाव होंगे, दिन आपके शुव हो धनूरा से, चंद्रमा आपके चतूर तस्थान में बैटे हुए हैं, टिन तस्थान को देख रहा हैं, शनी के नच्छत्र में चंद्रमा है, सनी दूतिय वाव में बैटे हुए हैं, सनी भी आपके गुनली में चंद्रमा के ही नच्छत्र में हैं, सर्वन नच्छत्र में, विरस्पति आपके भाग वाओ को देखे भाग को काफी बहा रहा हैं, आय वाओ को देखे आय को भी बहा रहा हैं, सत्रुपर आपकी जीत होगी, मगर आज यात्रा ना करने की सला दी जाती है, किसी भी कीमत पर आज यात्रा ना करें, पैत्रिक संपत्ती का बहुत सारे मामले आपके जो प्रेंडिंग थे आज भी प्रेंडिंग रहेंगे उसमें कोई लाव होने वाला नहीं है तो आप इस मामले में तुरा शायम रखें विदेश से आज अच्छे सुपसंकेत मिलने की शंभाव ना है संतान पक्स से काफी निरासा होगी संतान पक्स से परशानी होगी संतान को चोट उट लगने की संभाव ना आपकी परवल है तो संतान के स्वास पर ध्यान दें आज के दिन आप किसी भी महिला को सवा कि रोचेना का दाल जरूर दान करें या बिर्यस्पती के मंत्र को जाब करें ओम ग्राम ग्रिम ग्राम सह गुरुवे नमा दिन आपका शुब होगा मकर रासी चंद्रमा तीसरे स्थान में बैटे हुए हैं सनी के निशत्र में आज के दिन आप यात्रा करेंगे संचार माद्यम में जो काम करते हैं उनको लाव होगा परन्तु सनी की सरह साथी आपको काफी परिशान की हुए है अगर आप यात्रा करते हैं तो ध्यान रखेंगे आप यात्रा में कुछ परिशान ही हो सकती है कुछ समान चोड़ी बगएर हो सकता है तो उस पर आप ध्यान रखेंगे आए बहुत आज आपका प्रबल है परतु नीज का मंगल आपके सिवन तस्थान पर बैठा हुआ है जीवन साथी के स्वास्त में काफी परशानी होगी अगर वेप साहब पार्टनर सिव में करते हैं तो पार्टनर भी आपको आज तकलीफ दे सकते हैं काफी तकलीफ दे सकते हैं क्योंकि मंगल जो है बिरस्पती की नशत्र में है मंगल जहां से बैठा हुआ हाँ से बिरस्पती आठमे में है यानि दूटीएवां मे तो आज partner से साफधान रहें वरना partner आपके सीर पर चर कर बोलेगा और आपको सुनना होगा ऐसे भी सनी की सारसाथी आपके पिछले सारे कर्म का फैसला कर रहा है और मेरी सला है कि सारे बुरे कर्म को छोड़के अच्छे कर्म में लग जाएं आप काफी गुद्धिवान बेखती हैं कर्मत भी हैं काम करने में माहिर हैं तो आज का दिन आई के लिए ठीक है वगत पार्टनर जीवन साथी आप से परशानी आपका सामना करना परेगा कुल मिलाकर दिम्मध्यम ही है सनी के मंतरों का जाप करें ओम प्राम प्रिम प्रॉम सहसन चराय नमा ओम प्राम प्रिम प्रॉम सहसन चराय नमा तता काला चना काला चना लाल गाय को खिलाएं काला चना लाल गाय को खिलाएं काफी फायदा होगा दिन आपका अश्यू हो कुम्बरासि चंद्रमा आपके दूतिये स्थान में बैटे हुए हैं शनी के निचत्र में आज के दिन आप सांथ ज्यादा रहेंगे बला मदूर मदूर बोलेंगे बिरस्पति भी लग्ण में बैठकर आपको अच्छारी जल्डते रहा है संतान भाव को देख रहा है पार्टनर्शिप के हाउस को देख रहा है भाग भाव को देख रहा है तो भाग में बिर्दी कर रहा है जीवन साथी के स्वास पर बिर्दी कर रहा है पार्टनर्सिप में अच्छा रिजल्स दे रहा है संतान भाव के भाग में बिर्दी कर रहा है संतान भाव को अच्छा स्वास दे रहा है प्रंतु सुर्ज राहू और बुद्ध आपके बैटे हुए हैं वोरतस्तान पर माता के स्वास पिता के स्वास पर पूर्ण ध्यान दें तथा जो ब्यक्ति हिर्देर हुई रहे हैं वो अपने स्वास पर पूरा ध्यान दें 15 जून 2021 तद स्वास में कोई लाफर भाहिया आप न बढ़ते हैं आज के दिन आप शुक्र के मंत्रों का जाब करें फाइदा होगा शनी के मंत्रों का जाब करें हनुमान चलिशा पर हैं सुन्दर कान पर हैं क्योंकि सनी की सारे साती भी आपको चल लही है और सनी चंद्रमा के हिने शत्र में हैं आँख में अगर आपको प्रोब्लम होता है तो इमीटियर डॉक्टर से जाएं आँख में प्रोब्लम हो सकता है आपको आँख से पानी गीर सकता है आपको तो सही हम रखें दिन आपका शुख हो अन्ति मिरासी मीन चंद्रमा आपके रासी पहीं बैठे हुए हैं लगन में बैठे हुए हैं और शनी के नचत्र में हैं बड़ा ही सुंदर संज्योग मन रहा है आपका आए के साधर्म बहुत ही प्रबल होंगे मन बहुत ही प्रशन रहेगा प्राकर्म बढ़ा हुआ रहेगा आपका बिर्यस्पती बाणमे में राहु की नचत्र में है तो बिदेश से भी आपको सुचना सुनने को मिल सकती है क्योंकि राहु तीसरे अस्तान में बटे हुए हैं सुर्ज अबूत के साथ तो बिदेश से अच्छी सुचना सुनने को मिल सकती है संतान पक्स थोड़ा ध्यान दे स्वास्त आपका ठीक रहेगा आज के दिन आप थोड़ा मार्केटिंग बगरा के लिए परशान रहेंगे करने के लिए जो बेक्ति कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं जमी जाइदात का काम करते हैं उनके के लिए दिन तो आज बहुत ही अच्छा है जो एक्रिमेंट करना है कर ले लाब ही लाब होगा लेकिन सारे लाब डिपेंड करता है आपके अच्छे कर्मों पर अगर आप अच्छे कर्म करते हैं लाब होगा बुरे कर्म करते हैं तो भगवाने मालिक है तो आज के दिन लग जाए बिश्नु सहस्त्रनाम का जाब करें या बिश्नु जी के मंत्रों का जाब करें ओम नमो भगवते वासु देवाए ओम नमो भगवते वासु देवाए दिन काफी अच्छा है गरीब बेक्तियों को कम से कम तीन गरीब बेक्तियों को आज के दिन खाना खिला दे जमीन जादात के काम करने वाले छाय कोई भी काम करने वाले बढ़ा ही लाव होगा बढ़ा ही सुन्दर रिजल्ट्स मिलेंगे तो सभी रासियों का मैंने रासिफल कहा शुरू में मैं कुछ बताना आपको भूल गया आज का राहुकाल आज का राहुकाल 10 बज के 35 मिनट सुवा से 12 बज के 20 मिनट दोफर तक है तो राहुकाल का थुरा ध्यान रखें आज का वीडियो इतना ही कल फिर मिलेंगे आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें सेर करें चाहे वो किसी भी कुने में देख रहे हूँ आपके लाइब, लाइब, सब्सक्राइब और सेर से मेरा होसला बढ़ेगा बहुत सारे आस्टलोजिकल टिप भी मैं लाता रहूँगा में सेत्रवानी को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेर करें नमस्वार